हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ सीजनल work permit के लिए। काफ़ी लोगों ने मेरे से पूछा सीजनल work permit अभी अवेलेबल है या नहीं। हमारे पास सीजनल work permit अवेलेबल है, बट अभी उसका सीज़न अभी टाइम नहीं है। इसका टाइमिंग स्टार्ट होगा, ये स्टार्ट होगा फरवरी से, अप्रैल से स्टार्ट होगा सीज़न, जो सीज़न स्टार्ट होता है अप्रैल से। तो अभी सीजनल वीज़ा लेके कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वैसे ही सीजनल वीज़ा जो रहता है आठ से नौ महीने का वैलिडिटी रहता है, जो वैलिड रहता है, एक्सपायर जल्दी ही हो जाता है। तो मैं तो यही बोलूँगा आपको कि सीजनल वीज़ा अभी इशू ना कराएँ, क्योंकि अभी बर्फ़ गिर रही है बहुत तेज़ी से और माइनस में टेम्परेचर चल रहा है अभी आठ नौ, तो अभी सीजनल वीज़ा का कुछ फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों अभी सीजनल वीज़ा ना ले, वो work permit ना इशू करा के आप नॉर्मल ही work permit इशू करा सकते हैं। और जिसको सीजनल work permit में आना है तो वो अभी वेट करे अप्रैल तक, अप्रैल मई तक स्टार्ट होता है उसका। तो आप अप्रैल से आप इशू कराना स्टार्ट कर दें तो वो उसका अप्रैल, इसका सीजनल का कम लगभग दो हफ्ते लगते हैं इशू होने में, दो से तीन हफ्ते में आपको, एक हफ्ते में मान लो आपके हाथ में आ जाएगा, सॉरी एक महीने के अंदर आपके हाथ में आ जाएगा work permit इशू होके, क्योंकि इसमें एक से दो हफ्ते लगते हैं इशू होने में एग्रीकल्चर का वीज़ा में, जो यूज़ होता है वेजिटेबल में और आपका खेतों में जो भी है होता है कल्टीवेटिंग का, मशरूम का। मशरूम तो वैसे आजकल उसमें कंपनियों में वो करते हैं तो उसको तो हीट में करते हैं, मतलब गर्मी जब होती है, गर्मी, हल्की गर्मी, तो हीटर लगा देते हैं, घर के अंदर ही बनाते हैं मशरूम। और जैसे जैसे ड्राई फ्रूट हैं, एप्पल भी होता है इधर पोलैंड में, एप्पल भी होता है। और अभी जो सीज़न है इस टाइम जो वेजिटेबल जो भी है मटेरियल अभी सारा ये आ रहा है ग्रीस से और आपका पुर्तगाल से, उस साइड उतनी बर्फ़ नहीं गिरती तो उधर इसी है अभी। तो इस टाइम पोलैंड में भी माइनस में है और बर्फ़ गिरती है, आपने देखा होगा, मैंने वीडियो भी डाली है, तो बहुत ही बर्फ़ गिरती है। तो आप तो एक काम यही करें कि अभी सीजनल वीज़ा के लिए अभी रुक जाएँ। और इसका फुल प्रोसेस है, यही है कि एक से दो हफ़्ते में इश्यू हो जाता है और वो उसका भी हम कराते हैं काम सीजनल वीज़ा का। अगर से आप कोई भी इंटरेस्टेड तो बताना, हम अभी भी अवेलेबल मतलब अवेलेबल है, लेकिन वीज़ा का भी थोड़ा वो होता है। तो जिस बंदे को भी सीजनल एग्रीकल्चर के साइड में सीजनल वीज़ा चाहिए तो उसका भी मिल जाएगा। वैकेंसी है अभी ड्राइवर का है, अभी वेल्डर का है, पैकिंग जॉब, फैक्ट्री वर्क का, प्रोडक्शन, वेयर हाउस का, ये सारी वैकेंसी हैं। और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये आपको डाल दूँगा सारी डिटेल, मेरा WhatsApp नंबर और ये, तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप कुछ भी इंक्वायरी हो तो मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। जो मेरा नंबर रहेगा वो polend का है और डायरेक्टली मुझे कॉल तो नहीं यार भाई, कॉल मैं नहीं कर सकता क्योंकि मैं भी काम करता हूँ और मुझे टाइम नहीं रहता, और मैसेज का ही रिप्लाई दे सकता हूँ, और कभी टाइम मिला तो मैं कॉल भी रिसीव कर सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये रही इन्फॉर्मेशन ब्रो। बहुत सारे लोगों ने पूछा एग्रीकल्चर का क्या प्रोसेस है, क्या है, तो यही है। छः से नौ महीने का वैलिड रहता है work permit इसका, और एक से दो हफ्ते के अंदर, मोर देन तीन हफ्ता लगता है और चौथे हफ्ते में आपके हाथ में आ जाता है। तो अभी इलेक्ट्रिकल वीज़ा हो रहा है, तो अभी electrical sorry electrical work permit issue हो रहे हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको पीडीएफ मिल जाता है। और आजकल फ्रॉड से बच के रहें, बहुत फ्रॉड चल रहा है दोस्तों, काफ़ी लोगों ने फ्रॉड कर रहे हैं, तो उनसे बच के रहना। और जो भी इन्फॉर्मेशन हो तो प्लीज़ हमें कांटेक्ट करें, हम ज़रूर आपकी मदद करेंगे कुछ में भी। जय हिंद, जय भारत।